Assalamualaikum, welcome back to saminasroutinevlog. उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो आप सभी को मेरी तरफ से HAPPY DIWALI। जहाँ से मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ वहाँ ना बहुत सारे फटाके जल रहे हैं, तो बैकग्राउंड से आवाज़ें आती रहेगी। खैर यहाँ पर है ना मॉर्निंग का टाइम है और आज के vlog में ना मैं कोई रेसिपी, स्पेशल रेसिपी नहीं शेयर कर रही हूँ। लास्ट vlog में मैंने chocolate recipe, nutty chocolate recipe share की थी, तो अभी तो वही फ़िलहाल पूरा ख़त्म हो गया है, मुझे स्टोर करने का मौका ही नहीं मिला। यहाँ दिवाली वेकेशन स्टार्ट हो गई है और है ना वेकेशन के स्टार्ट होते साथ है ना yusuf की तबीयत ख़राब हो गई है। बर्थडे भी आने वाला है और वैसे तो बर्थडे मनाया नहीं जाता, लेकिन फिर भी थोड़ी सी खुशियाँ बांट लेती हूँ अपने बच्चों के साथ, एंजॉय कर लेते हैं, फैमिली टाइम एक्सपेंड हो जाता है। यहाँ पर मैं एडिटिंग करने बैठी हूँ क्योंकि आज है ना बच्चे ना सभी तीनों जन नानी के यहाँ चले गए और कोई है नहीं, yusuf मेरे पास अकेले है, तो अब क्या ही रेसिपी बनाऊँ, बच्चे तो है नहीं ना, तो कहीं ना कहीं स्नैक्स आइटम कुछ ना कुछ बनते रहता है। और एक्चुअली अभी दो दिन हो गया था vlog नहीं अपलोड की थी, तो मैंने सोचा minivlog ही बना के अपलोड कर देती हूँ। वो जैसे भी हालात है तो मैं आप लोगों से शेयर कर देती हूँ। आज तो वॉइस ओवर करने में बड़ी दिक्कत हो रही है, बहुत सारे पटाखे जल रहे हैं और है ना वॉइस ओवर में पीछे से बहुत ज़्यादा पटाखों की आवाज़ भी आ रही है। यहाँ पर मैं बनाने लगी थी दाल और मेरे घर पे ना दाल जो है ना खटाई वाली बनती है, तो मेरी सास ने ना यहाँ पर लास्ट सिक्स मंथ्स पहले ही खटाई बना के रखी थी जब गर्मियों का मौसम था। इसकी रेसिपी ना मेरे चैनल पे अपलोडेड है, तो मैं लिंक ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और यहाँ पर है ना इसे मैं ना एक प्लास्टिक के जार में ही फ़िलहाल के लिए ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ, छोटे से जार में, ताकि ये ना मुझे कन्वीनियंट रहे यूज़ करने के लिए। ये ना बहुत अचारी टाइप होता है, लेकिन इसमें तेल बहुत कम होता है और पूरा ये सरसों के तेल में ही बनता है। बहुत सिंपल सी रेसिपी है। आप इसमें ना, अ, सालन में या दाल में या फिर कढ़ी जो बनाते हैं ना उसमें आप डाल के यूज़ कर सकते हैं। जिस तरह से हम कुछ खट्टा डालते हैं ना तो उसी तरह से ये भी यूज़ होता है। मेरे घर पे ना दाल बहुत सिंपल बनती है, सिर्फ लहसुन कूच के डाला जाता है और जब दाल गल जाती है ना तो बस इसे घोट कर यही खटाई हम डाल देते हैं और एक बॉईल आने का वेट करते हैं और दाल हमारी तैयार हो जाती है। और बेसिकली ना ये पूरी यूपी स्टाइल से खटाई बनती है, यानी कि यूपी के लोग जो होंगे ना मेरा vlog देख रहे होंगे तो वो लोग अच्छी तरह जानते हैं ये खटाई क्या चीज़ है। और वाकई में इसे से ना मच्छी के सालन में या फिर है ना कढ़ी में एक पीस डाल दो, सालन तो बहुत ही टेस्टी और है ना खुशबूदार हो जाता है। और बस ये देखिए दाल में मैंने खटाई डाल दी हूँ, अच्छे से इसे और घोट दूँगी। थोड़ा सा मैंने पानी ऐड की थी क्योंकि इसे ना दाल बहुत गाढ़ी थी। और बस एक विसल कर दूँगी, हो जाएगा ये। और लास्ट में ना जब जस्ट खाने लगेंगे ना उसके पहले मैं धनिया पत्ती ऐड कर दूँगी। पहले से ऐड करते हैं तो वो धनिया की पत्ती ना काली हो जाती है।
और yusuf को देखिए, यहाँ पर अब मैं इसे ना नेबुलाइज़र देने जा रही हूँ। ये मशीन ना हस्बैंड ने ऑनलाइन से मंगाए थे, उनके पास कार्ड कुछ रखा हुआ था तो वो मशीन है ना ऑनलाइन से ही मंगा दिए थे। मुझे बार बार इसकी ज़रूरत पड़ रही थी। yusuf ना बचपन से ही मतलब उसे कुछ खांसी की प्रॉब्लम है और ये जो नेबुलाइज़र है ना उसे हमेशा मुझे देना पड़ता है, ख़ासकर जब मौसम चेंज होता है या बहुत ज़्यादा ठंडक हो गई तब। तो ये नेबुलाइज़र जो है ना मैं हमेशा से अब यूज़ करने लगी हूँ। इसकी जो लिक्विड आती है ना डॉक्टर से लिखी हुई है और ये देखिए इसका कुछ है ना इस तरह से रिफ़िल करने का पॉइंट होता है। तो ये सारा कुछ है ना डॉक्टर को दिखाकर मैंने दवाई वगैरह लिखवा दी हूँ, तो वही मैं हमेशा अपने पास रखी रहती हूँ और देखती रहती हूँ जब कभी है ना लाइक बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, उसे सांस लेने में भी तकलीफ़ होती है कभी कभार, क्योंकि ये ना पूरा चौकअप हो जाता है। तो ये मेडिसिन मैं इसे ना ड्रॉप पूरा डाल के, पूरा लिक्विड इसमें डालकर इसे भाप दे देती हूँ, यानी कि नेबुलाइज दे देती हूँ। तो थोड़ा सा ना आसानी हो जाती है मेरे लिए कि बार बार है ना हॉस्पिटल नहीं भागना पड़ता है। और बहुत ही सिंपल है इसे लगाना और इसे यूज़ करना। तो बस अभी देखिए yusuf किस तरह से है ना अब ये खुद से ही लेगा। स्टार्टिंग में तो पहले थोड़ा घबराता था, लेकिन अब ना ये यूज़ टू हो गया है। तो बस यही रीज़न था कि ये है ना कोई रेसिपी नहीं बन पाई है, क्योंकि जब बच्चों की तबीयत ठीक नहीं होती ना तो कुछ बनाने का भी मन नहीं करता है और ना कुछ करने का भी मन नहीं करता है। तो आज के vlog में ना मैं बस यही इतना शेयर कर पाई हूँ आप लोगों से। जल्द ही मिलती हूँ नेक्स्ट vlog में। टिल देन के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।